हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal देखिए आपके लिए जो है एक पजामी और लेकर आई हूँ। पजामी जिसमें साइड में डिज़ाइन डाला हो, ये देखेंगे आप, ये देखिए ये साइड में डाला हो। ये कम से दो से तीन साल के बच्चे के लिए बनाई है पजामी। इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत सी है। आप इसे बड़ी छोटी अपने हिसाब से, बच्चों के हिसाब से जो है बना सकते हैं। बाकी आगे स्टेप बाय स्टेप बताया है कि किस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। हार्डली हंड्रेड ग्राम्स में जो है ये बनी है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से बनाएंगे इसे हम।
पतली वूल है, हल्की भी नहीं है।
अब ये देखिए पजामी के लिए नॉर्मल वूल है, देखेंगे आप। मैं इसे नौ नंबर से बना रही हूँ और इसके सेंटर में एक डिज़ाइन डाल रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं इसे जो है अपने आ, एक सेट के लिए बना रही हूँ पजामी, तो ऑब्वियसली उसके साथ जो है उसमें जो मैंने डिज़ाइन डाला है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। वैसे ही डिज़ाइन ऑलरेडी मेरे चैनल पे डाला हुआ है मैंने, तो ये डिज़ाइन मैं इसमें डाल रही हूँ। तो आप आ, मेरे चैनल पे डिज़ाइन देखकर इस पर डाल सकते हैं। अब क्योंकि ये पजामी है तो आप ये देखेंगे मैं इसके ये दो साइड्स में नहीं करूँगी क्योंकि ये काफ़ी जालीदार हो जाएगा, तो मैं सिर्फ सेंटर का पोर्शन ले रही हूँ। तो आप वहाँ पे जाकर उस सेंटर के पोर्शन को ले सकते हैं। वो डिज़ाइन मैं इसके डिस्क्रिप्शन के लास्ट में एंड में डाल दूँगी। अब देखिए करना क्या है, यहाँ पे मैंने सिक्सटी स्टिचेस डाले हैं। सिक्सटी स्टिचेस डालने के बाद जो है मैंने ये बॉर्डर बनाया है। अब ये देखिएगा ये बॉर्डर जो है डेढ़ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है, देख रहे हैं आप, डेढ़ से हल्का सा ज़्यादा बनाया है और सेंटर में इसके जो है वो डाली और दो साइड्स हमने एक जैसे बनाने हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने इस तरीके से डाला है, देख रहे हैं आप, ये डाला हुआ है। अब ये स्टार्टिंग आप इसे कर सकते हैं, सिक्सटी स्टिचेस है तो ये जो है पंद्रह स्टिचेस का डिज़ाइन है मेरा, तो उस हिसाब से आपने सिक्सटी में से जब पंद्रह निकाल लेते हैं तो मेरे पास जो है फोर्टी फाइव स्टिचेस बच जाते हैं। फोर्टी फाइव का आधा इधर करेंगे आधा इधर करेंगे, यानी कि ट्वेंटी थ्री एक साइड होंगे और ट्वेंटी टू एक साइड होंगे। और हर पांचवी लाइन के बाद आपने एक एक फंदा बढ़ाते हुए जाना है। यहाँ पे मैं एक लाइन आपको दिखा देती हूँ ये पजामी का, फिर डिज़ाइन तो आप वहाँ से ले लीजिएगा उस तरीके से। अब पहले हम यहाँ पे आप ये देखेंगे एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरीके से यहीं पे। अब ये दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। अब ये देखिएगा ये डिज़ाइन जो है मैंने इस तरीके से ये ग्राफ है इसकी सहायता से डाल रही हूँ। यहाँ पे देखिए ये ग्राफ बना हुआ है, इसकी सहायता से डाल रही हूँ। अब यहाँ पे मैं साइड्स में जाली नहीं डाल रही हूँ, तो मुझे जो है ये पंद्रह फंदों का डिज़ाइन है, तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि यहाँ से गिनना है एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच फंदे पहले बनाने और उसके बाद इस डिज़ाइन को शुरू करना है। वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। तो पाँच फंदे मैं बनाऊँगी, एक दो तीन चार पाँच। अब यहाँ पे मेरे को डिज़ाइन शुरू करना है, तो वही धागा अपनी तरफ जाली के लिए इसे उतार के सीधा किया और दो का एक किया, फिर दो फंदे बनाए, फिर जाली के लिए धागा अपनी तरफ किया, इसे उतार के सीधा किया, दो का एक किया। अब सारे फंदे सीधे और लास्ट में एक फंदा आपने जो है इसमें बढ़ाना है।
क्योंकि हम पांचवी लाइन के बाद हम एक एक फंदा बढ़ाएंगे। अब एक्चुअल में जाली का डिज़ाइन है तो मैं नहीं चाह रही हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा इस पजामी में जाली डालूँ, तो इसलिए मैं वो सिर्फ सेंटर में डाल रही हूँ ताकि वो साइड्स में बच्चे के उसमें पजामी में आएगा। अब ये देखिए यहाँ पे इस वाले फंदे पे आपने एक के दो करने हैं और उल्टी लाइन तो पूरी उल्टी जाएगी। इसके बाद इसी तरीके से हमें ये बनाते हुए जाना है। सेंटर में जो डिज़ाइन मैंने डाला है वह उसी तरीके से बनाती हुई जाऊंगी और हर पांचवी लाइन के बाद दोनों साइड से एक एक फंदा जो है मैं बढ़ाती हुई जाऊंगी। तो देखिए देखिए दो पैर एक जैसे बनाने हैं तो ऑब्वियसली मैंने यहाँ पे ये वाला बना के रखा है। अब इसे इसी तरीके से बनाते हुए हम फिलहाल जाएंगे और ये हमारे सेंटर में चढ़ता हुआ डिज़ाइन जाएगा। बाकी नहीं डाला क्योंकि पजामी है तो बहुत जालीदार हो जाएगी। फिलहाल हम अब इसकी लेंथ तक इसी तरीके से करते हुए जाएंगे और हर पांचवी लाइन के बाद यहाँ और यहाँ बढ़ाते हुए जाएंगे। अब ये दोनों पजामे की साइड जो है आप देखेंगे बराबर बन गई है। ग्यारह ग्यारह इंच मैंने बनाया है और यहाँ पे जो है मेरे पास बयासी स्टिचेस हो गए हैं। दोनों में बयासी है, इसमें भी बयासी है, इसमें भी बयासी है। अब मैं जो है दोनों को एक साथ बनाऊंगी लेकिन बीच का हिस्सा जो है खुला छोड़ूंगी ताकि आप लोगों को बनाने में प्रॉब्लम ना हो। अब यहाँ पे बयासी है और यहाँ पे बयासी है, तो आप देखिएगा यहाँ पे मैं स्टार्टिंग में ही पहले इसमें फंदे डालूंगी। तो आप इस तरीके से करके कम से कम जो है एक, दो और तीन, तीन फंदे इस तरीके से डाले। अब आपने पलट लिया और पलटने के बाद हम इसे बनाएंगे और जो सेंटर का डिज़ाइन है वो एज it is चलेगा। ये देखिए तीन फंदे यहाँ डाले हैं इस तरीके से। अब ये देखिएगा लास्ट ये पूरी लाइन कर ली। यहाँ पे छः फंदे आप डालेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब ये वाला साइड भी मैं लूँगी इसका, ये वाला साइड, और जैसे बन रहा है डिज़ाइन जैसे सेंटर में है ये पूरा इसी तरीके से करेंगे। छः फंदे बीच में हमने यहाँ पे डाल लिए, वाला लेंगे ऐसे इस तरीके से। इसको थोड़ा टाइट कीजिएगा और इसको लपेट लीजिएगा ये। अब ये देखिए लास्ट आ गए। यहाँ पे भी मैं तीन फंदे इसमें डालूंगी, एक, दो, तीन। उल, उल्टी लाइन आपने पूरी उल्टी करनी है, इसके बाद बताती हूँ आपको किस तरीके से करेंगे। पहले उल्टी लाइन हम पूरी इसमें उल्टी करेंगे।
अब देखिए लाइन पूरी होगी। अब करना क्या है, थोड़ा सा आपको ब्रीफ यहाँ पे दे देती हूँ। अब जो करना है, मैंने थोड़ा सा ये देखेंगे आप यहाँ सेंटर में घटाने हैं फंदे ऐसे वी करके, और इस साइड यहाँ की तरफ घटेगा, इस साइड यहाँ की तरफ घटेगा। ये इस तरीके से करना। आप करेंगे कैसे, जो मैं दो लाइनें बता रही हूँ फिर आप उसी तरीके से कीजिएगा। अब देखिए ये पहला उतारा, दूसरा और तीसरा, ये फंदे आपने बनाए। अब जो ये दो फंदे हैं इन्हें आपने ऐसे दो का एक करना है इस तरफ, ऐसे किया, ठीक है। तीन बनाए, दो का एक किया। अब सेंटर के जो हमारे फंदे हैं वहाँ तक आप इस तरीके से कीजिएगा। अब आप ये देखिए जो सेंटर के छः फंदे हमने डाले उससे पहले जो दो फंदे हैं, सेंटर के छः फंदों से पहले के दो फंदे, इसे ऐसे उतार के सीधा कीजिएगा। इन दो को आप दो का एक करेंगे। आप छः फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब जो ये दो हैं इन्हें आप इस तरफ से ऐसे दो का एक करेंगे। आप चाहे तो यहाँ मार्कर लगा सकते हैं जहाँ पे आपने दो का एक किया है। और इसके बाद आप फिर नॉर्मल जो है लास्ट के पांच फंदों तक आप पहले सीधा बनाइएगा और बीच में जो हमने डिज़ाइन डाला है वो एज it is बनेगा। अब देखिए लास्ट के ये पांच फंदे हैं, पांच में से ये जो दो फंदे ऐसे सीधा उतार के ऐसे करेंगे और इन दो को आपने दो का एक करना है ऐसे, फिर तीन फंदे बनाने हैं। उल्टी लाइन पूरी आपकी उल्टी जाएगी। अब ये पहले उल्टी लाइन पूरी उल्टी करेंगे आप इस तरीके से। अब ये देखिए लाइन पूरी होगी। अब मैं आपको बता दूं थोड़ा सा, क्योंकि अब जो घटाने जा रहे हैं हम एग्जैक्टली सेम उसी तरीके से आपने फिर उसे करते जाना है और जब सब फंदे सारे घट जाएंगे तो नॉर्मल बनाएंगे। अब जो यहाँ पे ये तीन फंदे हैं ये तीनों घट जाने चाहिए। इस साइड पे तीन फंदे हैं, तीनों घटने चाहिए और सेंटर में जो छः फंदे हैं वो घटने चाहिए। एक लाइन देख लीजिएगा क्योंकि फिर उसी तरीके से आपने घटाने हैं। एक और दो बनाया आपने, अब ये दोनों को आपने दो का एक करना है। अगली बार में फिर एक बनाएंगे, दो का एक करेंगे, उसके अगली बार में दो का एक कर लेंगे। तो यानी कि यहाँ पे चार फंदे घटेंगे, यहाँ चार, यहाँ चार और चार आठ घटेंगे और यहाँ चार घटेंगे, सोलह फंदे टोटल में घट रहे हैं। अब सेंटर तक उसी तरीके से बनाएंगे और सेंटर में फिर यहाँ से दो का एक करेंगे, यहाँ से दो का एक करेंगे। जो सेंटर के छः फंदे हैं वो घट जाने चाहिए। एक एक हर सीधी लाइन में घटाने हैं और उसी तरीके से यहाँ से भी हम एक एक करके घटाएंगे, तीनों फंदे घट जाने चाहिए। तो एक लाइन दिखा देती हूँ, फिर आपको उस तरीके से करना है और उसके बाद जो है आपने इसे नॉर्मल जिस तरीके से है वैसे ही बनाएंगे आप, जैसे डिज़ाइन है डिज़ाइन को उसी तरीके से फॉलो करते हुए थोड़ा इसे बनाते हुए जाएंगे।
अब ये देखिए सेंटर में आ गया फिर से, यहाँ पे घटाया था तो इसे सीधा करेंगे और इन दो को दो का एक करेंगे और फिर अब चार फंदे बनाएंगे, एक दो तीन चार, पहले छः थे, फिर इन दोनों को दो का एक करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपने हर सीधी लाइन में ऐसे घटाते हुए जाना है। तो ये सेंटर के जितने छः फंदे हमने डाले थे वो बंद हो जाएंगे और हमने साइड साइड के एक एक किया है तो यानी कि टोटल में हमारे सोलह फंदे बंद हो जाएगा। अब पूरी लाइन जैसे डिज़ाइन है वैसे बनाएंगे और यहाँ पे भी फिर इसको दो का एक करेंगे, फिर उल्टी लाइन बनाएंगे, उसके बाद फिर से सीधी में ऐसे ही यहाँ दो का एक करेंगे, यहाँ दो का एक करेंगे, यहाँ दो का एक करेंगे, यहाँ दो का एक करेंगे। ऐसे ही करते हुए आप जाएंगे जब तक कि ये सारे सेंटर के फंदे आपके ख़त्म नहीं हो जाते। यहाँ पे आपका ये दो का एक होकर एक फंदा होगा और उसके बाद इसे जैसा डिज़ाइन है वैसा हम थोड़ा नॉर्मल बनाते हुए जाएंगे। अब ये देखिएगा आप, यहाँ पे मैंने इस तरीके से सारे फंदे बंद हो गए। जो सेंटर में फंदे थे आप देख रहे हैं यहाँ पे जो सेंटर में फंदे थे वो बंद हो गए। यहाँ पे भी आप साइड में देखिए बिल्कुल फंदे जो हमने बढ़ाए थे तीन वो बिल्कुल बंद हो गए और इस साइड से भी बंद हो जाएंगे। अब हमने इसे नॉर्मल जिस तरीके से है डिज़ाइन जो साइड्स में है वैसे ही करते हुए इसे फ़िलहाल नॉर्मल बनाते हुए जाना है। ये मैंने बना लिया है इसका, ये देखेंगे आप <clears throat> इसकी जो बॉर्डर है आप ये देखेंगे यहाँ से यहाँ तक जो है ये चार इंच का बॉर्डर बनाया है मैंने। और ये जो आसन से पहुंचा है वो भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि जिस तरीके से आपको बताया वैसे ही करते हुए इसमें गई हूँ। अब ये यहाँ से ये देखेंगे आप चार इंच है, चार क्या पाँच इंच है रादर, ये देखेंगे फाइव इंचेस है, ऊपर ये चार इंच बना दिया, टोटल में नौ इंच आ गया। लेकिन नौ इंच नहीं आएगा क्योंकि अभी मैं जो है इसे इस तरीके से इसमें अंदर से इलास्टिक डालूंगी। अब आप इलास्टिक डालें या आप जो है डोरी बना के डालें, वो आपकी अपनी अपनी सबकी मर्ज़ी है। फ़िलहाल पहले मैं क्या करूँगी, इसे मैं जोड़ दूँगी, उसके बाद इसमें मैं जो है इलास्टिक डालूँगी या डोरी डालूँगी वो अब मैं आपको जो है बता दूँगी। ये देखेंगे अभी फ़िलहाल हम क्या करेंगे, हम इस तरीके से ये देख रहे हैं आप, पहले ये जोड़ेंगे आपस में, ये यहाँ से लेकर आसन तक, उसके बाद ये पूरा आपका जो दो लेग्स है वो इस तरीके से जोड़ लूँगी पहले। उसके बाद बताती हूँ आपको कि मैं इसमें डोरी डालूँगी या अगर डोरी डालेंगे तो हम इसे डबल नहीं करेंगे तो यहीं पे डोरी डल जाएगी, अदरवाइज़ अगर डबल करना है तो आप इसे इस तरीके से डबल करके इसमें इलास्टिक डाल सकते हैं। चलिए देखिए सबसे ईजीएस्ट वे में आप अपनी पजामी में, किसी भी पजामी में इलास्टिक किस तरीके से डाल सकते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बताने जा रही हूँ। ये आपने जिसके लिए भी डालना हो उससे आप इसे जो है नापेंगे उनकी कमर पे और इस तरीके से काट देंगे। अब चाहे तो आप, मैंने दो तरीके और बताए हैं अपने चैनल पे, वहाँ जाके आप दूसरे रितु क्रिएशन के चैनल पे वहाँ जाके आप देख सकते हैं। यहाँ मैं कुछ थोड़ा सा अलग तरीका बता रही हूँ क्योंकि लोगों को क्या होता है, दिक्कत होती है अगर उन्होंने इस तरीके से बंद किया अब इसे कैसे जोड़ेंगे, डालने के बाद किस तरीके से जोड़ेंगे। तो मैं थोड़ा सा ईजीएस्ट वे आपको बता रही हूँ कि किस तरीके से आप जोड़ेंगे। अब पजामी आपने बना ली और इतना चौड़ा बॉर्डर मैंने आप ये देखेंगे बनाया है। ये बॉर्डर जो यहाँ से यहाँ तक है ये है चार इंच का बॉर्डर। अब चार इंच के बॉर्डर को आप जब सिल लेंगे उसके बाद आप इसे इस तरीके से फोल्ड कीजिएगा। ये कर लिया आपने फोल्ड। अब फोल्ड करने के बाद मैं ये हिस्सा यहाँ से शुरू करूँगी सिलना टिल यहाँ तक। तो अब सिलाई तो आप अपने अपने हिसाब से करेंगे। आप ये देखेंगे मैं यहाँ से शुरू कर रही हूँ तो मैं इस तरीके से लूँगी, ऐसे ये लिया, ये लिया, ऐसे यहाँ से शुरुआत हो जाएगी। देखेंगे अब आपने यहाँ से एक फंदा लेना है, इस तरीके से ध्यान से देखेंगे बस कौन सा लेना है। ये लिया और यहाँ से इसका ये ले लिया। अब ऐसे आपने गोलाई में करते हुए जाना है और इतना पीस आप अभी छोड़ देंगे, उसे हम नहीं बंद करेंगे। बाकी हम इस तरीके से लेंगे, देखेंगे आप ये ऐसे, और इसे आप बंद करते हुए जाएंगे इसके साथ। ये लिया आपने, फिर ये लिया, ये देखिए ये ये लिया, अगेन ये लिया। अब ऐसे ही आप इसे बंद कीजिएगा पूरा और यहाँ पे इतना पोर्शन छोड़ दीजिएगा, वो आप बाद में बताऊंगी किस किस लिए छोड़ना है, कैसे आप उसे बंद करेंगे और इलास्टिक किस तरीके से डालेंगे। देखिए ये देख रहे हैं आप, ये बंद होना शुरू हो गया, यहाँ से आपका पता भी नहीं चलेगा, देख रहे हैं, और यहाँ से आपका ये बंद होना शुरू होगा। बस ध्यान ये रखिएगा कि ये जो एक सीधी एक उल्टी का बॉर्डर करा है उसी पे आप ऐसे उठाएंगे। ये ये उठाया और इसमें से लिया ऐसे और खींच दिया। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, ये फिर ये आसानी से, बहुत ही आसानी से आपका ये बंद हो जाता है। और सफाई बेसिकली इसमें बहुत ज़्यादा आती है जब आप इस तरीके से जो है करते हैं। ये अब मैं इसे गोल यहाँ तक करते हुए जाऊँगी और यहाँ पे इतना पीस छोड़ दूँगी। अब ये देखिए यहाँ तक आ गई हूँ, आप ये देखें, देखिए कितना क्लीनली, कितना सफाई से जो है इस तरीके से बंद हो जाता है और यहाँ पे आपको पता भी नहीं चलता है, देखेंगे आप कि आपने बंद किया है। ये देखेंगे अब करना क्या है, यहाँ पे मैं यहाँ पे आई हूँ, ये मैंने पोर्शन छोड़ दिया। अब आसानी से अगर डालना है तो आपने क्या करना है, इस तरीके से सेफ्टी पिन लीजिएगा। अब ये आपने उतनी ही काटी है जितने आपके बच्चे के लिए जो है यूज़ होगी, और इसे ऐसे लेकर यहाँ से डाल के ऐसे इसमें से आप वहाँ से पूरा राउंड इसे हम निकालेंगे। तो आप इस तरीके से लेंगे ऐसे, देखिए ये ईजीएस्ट वे है। आप चाहें तो पहले बीच में भी डाल के उसे बना सकते हैं, वो मैंने अपने चैनल पे बता रखा है, वहाँ जाके देख लीजिएगा। ये देखिए यहाँ से मैंने इसे ऐसे पूरा करके निकाल लिया। बस ध्यान ज़रूर ये रखिएगा कि सीधा होना चाहिए, अगर ये यहाँ से ट्विस्ट हो गया बीच में से तो आपको दिक्कत होगी। अब ये निकालिएगा और इन दोनों को पहले हमने ऐसे सिलना है इस तरीके से, और फिर हमें ये पोर्शन बंद करना है। देखेंगे आप, बस ये ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे ये जो है प्रॉपरली सीधा हो, ट्विस्ट ना हो। अब हमें इसे ऐसे सिलना है, तो सुई धागे से सिल लीजिएगा आप। ये आप ऐसे लेंगे और जस्ट इसे सिलेंगे। ऐसे मत लीजिएगा, ये चुभ जाएगा, इससे बेटर है ऐसे लेना। इसके जस्ट ऊपर आधा इंच के आसपास ऐसे रख के आपने इसे सिलना है। अब देखिएगा आप इस तरीके से तैयार हो गया ये, और इसे आप पलट लीजिए पजामी को। ये इलास्टिक जो है आप किसी में भी किसी भी किसी के लिए भी पजामी जब आप बनाएंगे तो उसमें आप इस तरीके से इलास्टिक जो है डाल सकते हैं। देखेंगे आप तो देखिए इस तरीके से इलास्टिक डल गया है और आपकी ये पजामी जो है सिल के तैयार हो गई है। ये देखिए देखिए कितनी खूबसूरत सी पजामी है। ये मैंने बेसिकली जो है स्वेटर के साथ बनाई है। एक स्वेटर है, उसकी टोपी है एंड then this पजामी है जिसमें मैंने इस तरीके से डिज़ाइन डाला है। तो चलिए फिर बनाइए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you.